नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज है तेरह जून और तेरह जून के जितने भी हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर बनेंगे वो आपसे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। वीडियो का जो आपको पीडीएफ का जो लिंक होगा वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। ये जितने भी क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं जो आपके आने वाले जेपीटी टेट और कमीशन होंगे उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना के तहत राज्य के लोगों को कितने दिन का रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन को ध्यान से देखें और ध्यान से समझें। तो पहले मैं बता दूं कि जो ये इस योजना का नाम है शहरी आजीविका गारंटी योजना, ये किसके अंतर्गत आती है? ये आती है मनरेगा के तहत, जो मनरेगा में काम होते हैं। तो उसको बढ़ाकर अब कितना कर दिया गया है, तो इसे 120 दिन कर दिया गया। पहले कितने दिन लगाए जाते थे? पहले लगाए जाते थे 100 दिन, एक पर्सन 100 दिन लगा सकता था। तो जो ये जितनी भी योजनाएं बन रही हैं तो आप इन्हें ध्यान से देखें और ध्यान से समझें ताकि आने वाले जितने भी एग्ज़ाम होंगे उसमें आप कन्फ्यूज ना। तो 120 दिन का रोजगार उन्हें उपलब्ध करवाया जाएगा। और जितनी भी प्रधान जो मुख्यमंत्री द्वारा योजनाएं बनाई जा रही हैं आप उन्हें याद रखिए। योजनाओं से रिलेटेड एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएगा। तो पहले दो दिन पहले मैंने आपसे एक डिस्कस किया कि जो पंचवटी योजना है वो भी मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा अभी हाल ही में लॉन्च की गई है, तो आप इन्हें भी याद रखिए। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हींग और केसर के उत्पादन के लिए हिमाचल प्रदेश के कृषि विभाग किस संस्थान के साथ सहयोग किया है? किसके साथ सहयोग किया है? तो वो किया है हिमालयन बायो रिसर्च प्रौद्योगिकी संस्थान केसर और हींग का उत्पादन बढ़ाने के लिए हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में स्थित institute of Himalayan bio research technology C S I R I H B T में परस्पर रूप से साझेदारी बढ़ाने के लिए हिमाचल प्रदेश कृषि विभाग के साथ सहयोग किया। तो ये ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएंगे और एग्जाम में बनेंगे, तो अच्छे से देखें, अच्छे से वीडियो को समझें और जो जो भी क्वेश्चन करवाया जाए आप उन्हें ध्यान से देखें ताकि आने वाले एग्जाम में जो आपके हिमाचल करंट अफेयर आएंगे उसमें आपको किसी भी प्रकार कोई की कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 12 जून 2020 को एक दिन के लिए कांगड़ा का एसडीएम किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है हीना ठाकुर। हीना ठाकुर कौन है? ये टेंथ क्लास की एक स्टूडेंट है, वो उसके 94% नंबर आए हैं अभी जो टेंथ का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है तो उसके 94% रिजल्ट आए हैं। तो वहाँ के जो जतिन लाल हैं, जतिन लाल जो वहाँ के एसडीएम हैं, वहाँ कल उन्होंने अपनी उन्हें कुर्सी पे बिठाया था और जो हीना ठाकुर है उनका सपना है कि वो एक आईएएस बनना चाहते हैं। तो आईएएस बनने के बारे में जो जतिन लाल हैं बान के एसडीएम, उन्होंने उनको मोटिवेट किया है कि आप इस तरह से करिए, इस तरह से आपको हम मोटिवेट करेंगे। तो जितने भी आपके फ्रेंड्स होते हैं प्लीज़ आप उन्हें अच्छे से मोटिवेट कीजिए कि आप टेंथ के बाद क्या करना चाहते हैं, कौन से सब्जेक्ट चूज करना चाहते हैं, किस तरह से तैयारी करनी है आने वाले एग्ज़ाम में, उसके बारे में भी जतिन लाल ने उनको मोटिवेट किया है और पूरे प्रोटोकॉल के साथ उन्होंने शाम को घर भी छोड़ा है। तो प्लीज़ अच्छी पहल है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, किसी चाहे लड़का हो या लड़की हो उसके अंदर कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए, सभी को समान समझना चाहिए। तो सभी को मोटिवेट करें ताकि आने वाले उनका फ्यूचर अच्छा बन सके। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज से हम लगातार जो आने वाले हिमाचल के एग्ज़ाम होंगे, दो तीन क्वेश्चन जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक होंगे उनसे कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आज हम जो हिमाचल की नदियां हैं पांच, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। आज दो नदियों के बारे में आपसे बातचीत करेंगे कि उनकी सहायक नदियाँ कौन सी है, उनका पुराना नाम क्या था, उनका संस्कृत नाम क्या था, उन उसके बारे में आपसे डिस्कस करेंगे। तो सतलुज नदी का वैदिक नाम क्या है? वो है सतुद्री। और संस्कृत में क्या नाम है? शतुद्री। और उनकी जो सहायक नदियाँ हैं वो कितनी हैं? वो हैं दो, कौन सी? बास्पा और स्पीति नदी। ये ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आपको जरूर आएंगे, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करें, पूरी देखें। जो आने वाले एग्ज़ाम है उसमें आपको देखने को मिलेंगे, तो ध्यान से देखें। और जो हमारी सतलुज नदी है वो कितने किलोमीटर लंबी है? वो है उसकी जो लंबाई है 1448 किलोमीटर। और जो पानी के प्रवाह क्षेत्र है उसको कितनी मीटर लंबी है? तो वो है 300 किलोमीटर। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ब्यास नदी का वैदिक नाम क्या था? बड़ी बड़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको ध्यान से देखें। और उसकी कौन सी सहायक नदियां हैं उसके बारे में भी आप अच्छे से नॉलेज रखिए, ताकि जो भी जितने भी नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें आपको कन्फ्यूज ना हो। तो ब्यास नदी का जो वैदिक नाम था वो था अर्जिक्य, और संस्कृत नाम क्या था? विपाशा। और जो उसकी सहायक नदियां हैं वो है बनेर, बाणगंगा, लूनी, पार्वती, सैंज, तीर्थन, हरला, उल। और जो ये ब्यास नदी है इसकी कितनी किलोमीटर लंबी है? ये 460 किलोमीटर लंबी। ठीक है, इसके बारे में आप अच्छे से ध्यान रखिए। ब्यास नदी के जो वो का जो उद्गम स्थल है वो कहाँ से निकलती है, इसके बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि ब्यास नदी का जो उद्गम स्थल है वो और वो कहाँ से निकलती है, इसके बारे में आप मुझे बता सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं अब अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।